आज एक्सपायरी का एक ऐसे स्ट्रेटेजी मैं आपके लिए लेके आया हूं जो मेरा सबसे ज्यादा पर्सनल फेवरेट है। पर हाँ, इसमें कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना पड़ता है, लेकिन प्रॉफिट बड़े गारंटी के साथ बनता है। तो कैसे करेंगे, किस तरीके से करेंगे, और सबसे ज्यादा फेवरेट होने का मेरा ये मुझे लगता है कि ये सिर्फ बैंक निफ्टी नहीं अपितु ये सारे ही आप ट्रेडिंग आप सॉरी सारे जितने इंडेक्स है सब में ये काम आते हैं। क्या तरीका है, किस तरीके से होगा, मैं सारा चीज आपको एक एक करके समझाऊंगा, दिखाऊंगा। उससे पहले एक्सपायरी के बारे में कुछ जरूरी बातें, इसको समझना बेहद ज्यादा जरूरी है। अगर आप एक्सपायरी, देखिए एक्सपायरी एक ऐसी चीज है जिसमें सारे लोग बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड रहते हैं। उसका मेन कारण क्या होता है कि पैसा बहुत तेज बनता है, कई गुना ज्यादा बनता है। एक्सपायरी अपने आप में एक वीकली इवेंट होता है। हालांकि एक्सपायरी के दिन अगर देखा जाए, अगर आपसे गलती होती है तो नुकसान भी उतना ही होता है, उससे बहुत भयानक बड़ा होता है। लेकिन व्यक्ति जब पैसा कमाने के लिए आता है तो इतना अंधा हो जाता है, तो उसको एक्सपायरी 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 इतना करता है कि एक्सपायरी में वो नुकसान भी बहुत ज्यादा उठा लेता है। तो मेरे हिसाब से एक्सपायरी बहुत अच्छी चीज है, लेकिन अगर आप बिना टेंशन के अगर एक्सपायरी करना चाहते हैं तो कुछ चीजों का थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। सबसे पहले अपने कैपिटल का 25% इस्तेमाल करना है। आपके पास जितना भी कैपिटल हो, आपके पास एक लाख रुपए है तो सिर्फ पच्चीस हजार से ट्रेड करिए। आप उसका पांचवा हिस्सा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बीस हजार से भी कर सकते हैं। कुल मिला के एक्सपायरी एक ऐसी चीज है जहां पे आपका पैसा बड़े स्ट्रॉन्ग तरीके से बनता है और उस दिन आपका जो प्रॉफिट का जो रेशियो होता है वो कम से कम, मैं अगर कम से कम की बात करूं तो कम से कम 50% का होता है। आपके कैपिटल का 50% हो ही जाता है। नॉर्मल दिन में हम देखते हैं 10 से 15%। एक आम आदमी, आम आदमी का मतलब ये आप समझ लीजिएगा, यहाँ पे आम आदमी का मतलब हर कोई नहीं, क्योंकि 95% लोग 10-15% में विश्वास रखते ही नहीं है। वो लोग सोचते हैं अगर मैंने 5000 का ट्रेड लिया तो 1500 तो प्रॉफिट होना चाहिए। तो ऐसे व्यक्ति का तो फिर भगवान ही मालिक है और ये लोग मार्केट से बहुत जल्दी बाहर भी हो जाते हैं। उसी तरीके से जो लोग सोचते कि एक्सपायरी में मुझे 5 गुना करना है, मैं लगाऊंगा 5000 कमाऊंगा 25,000, ऐसे लोगों को भी मार्केट बहुत जल्दी बाहर कर देता है। तो बेस्ट स्ट्रेटेजी क्या होता है, बेस्ट तरीका, आपका दिमाग जब तक तैयार नहीं होगा नंबर्स को देखने के लिए तब तक आप कभी भी पैसे नहीं बना पाएंगे। तो मेरे हिसाब से एक्सपायरी के दिन अगर आप, सुनिए ध्यान से, 20 से 50% तक का अगर प्रॉफिट आपके अकाउंट में दिखता है, आप निकल जाइएगा और पूरे दिन भर में लौटिएगा मत। हाँ, बहुत और भी स्ट्रेटेजी समय आने पे मैं आपको जरूर बताऊंगा। पहले एक में महारत हासिल करनी पड़ेगी तो कम से कम प्रॉफिट आपके जेब में आ जाए, उसके बाद फिर हम दूसरे के बारे में बातचीत करेंगे। अब तीसरी बात सबसे ज्यादा जरूरी, ये पूरे दिन में सिर्फ एक ही बार मौका मिलेगा आपको, कब कैसे वो मैं आपको आगे थोड़ी देर में अभी बताने वाला हूं। दूसरी बात, बड़ा जरूरी होता है। एक्सपायरी के दिन अगर आपसे हो सके तो आप कम से कम लॉट लेके काम करना शुरू कीजिए, खासकर ऐसे स्ट्रेटेजी में, क्योंकि ऐसे स्ट्रेटेजी बड़े स्ट्रांग होते हैं। लेकिन ऐसे स्ट्रेटेजी में आप अगर छोटे पैसे से शुरुआत करेंगे आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। तो बात आती है कि कितना कम। अब यहाँ पे होता है अलग-अलग time, in the money, out of the money और एट द मनी. तो बहुत सारे यूट्यूबर्स का यही मानना है कि आप एक्सपायरी के दिन इन द मनी में काम करिए, अब आपका प्रीमियम आपको बड़े सस्ते मिलता है, ब्ला ब्ला ब्ला, सब लोग अपनी अपनी बातें रखते हैं। मेरे अनुसार आप 20 रुपए से लेके आपकी क्षमता जितनी है, 20 रुपए बहुत बढ़िया नंबर है। आप नए हैं, आपका बड़ा बहुत दिनों से आपका नुकसान चल रहा है, मेरी बात एक बार मान के देखिएगा। अगर पैसे से नहीं करने की इच्छा है तो प्रैक्टिस कर लीजिएगा। 20 रुपए से शुरू करिए, एक लॉट ले लीजिए। बैंक निफ्टी में तो दो लॉट ले लीजिए 30 क्वांटिटी का, निफ्टी में है तो फिर एक लॉट लीजिए और फिर यहां से शुरू करिए ट्रेड करना और फिर देखिए इसका कमाल कितना जबरदस्त होता है। 20 रुपए का कितना खर्चा आता है, 20 रुपए का ज्यादा से ज्यादा 600 रुपए आएगा एक साइड का। अगर आप कॉल लेते हैं तो 600 रुपए खर्चा होगा। अब मान के चलिए कि 600 का अगर आपको 300 मिल जाए तो ये बहुत बड़ी बात होती है। क्यों? क्योंकि जब हम 10% की बात करते हैं तो बाकी दिनों में अगर आप 3000 रुपए एक साइड लगाते हैं कॉल या पुट में, और फिर वहां पे अगर आपका 300 रुपए आपका फायदा होता है तो जाके ये 10% बन रहा है। उस हिसाब से 600 का अगर आपको 300 मिल जाए, कभी-कभी 600 का 500 भी हो जाता है, क्योंकि प्रीमियम इतना अगर मार्केट में अगर स्पाइक आता है ना तो स्पाइक में कभी-कभी वो 300 का अचानक वो 500 दिखा देता है। अब सोच के देखिए, किसी दिन आपने 6000 से 600 से आपने शुरू किया, जिस दिन आपके हाथ में वो ताकत आ जाएगी, कॉन्फिडेंस, पैसों से कॉन्फिडेंस नहीं आता है, ट्रेड लेते लेते, एक्सपीरियंस लेते लेते कॉन्फिडेंस आता है। फिर वो 3000 का, फिर कब वो तीस, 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 तीन सौ का 3000 और 3000 का 30,000 हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। चलिए अब मैं आ जाता हूं हमारे स्ट्रेटेजी पे, कैसे करना है सुनिए। एक मिनट के टाइम फ्रेम पे आपको काम करना है, ठीक है। एक मिनट के टाइम फ्रेम पे काम करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे आपको दोनों लेना है, पूरा सुनिएगा, बीच में से सुन के ये मत अंदाजा मत लगा सकते आप कि इसमें क्या आगे होने वाला है। यहाँ पे आपको दोनों लेना है, कॉल पुट। आप, आप कहेंगे सर कॉल पुट लेंगे तो दोनों में अगर नुकसान हो गया तो सुनिए ध्यान से कैसे आपका नुकसान नहीं होगा। करना क्या होगा कि जैसे ही ये समझ लीजिए, ये वाला आज का कैंडल देखिए, कब लेना है, ये आपको लेना है ठीक, मतलब मार्केट जैसे ही खुलता है आप उस वक्त नहीं ले सकते, कम से कम इसको एक मिनट तक खत्म होने दीजिए, ठीक है। कॉल और पुट दोनों लेना है, दोनों भी 20-20 रुपए का ले लीजिए, एग्जैक्ट 20 रुपए नहीं मिलेगा, कॉल और पुट दोनों एग्जैक्ट 20 रुपए का नहीं, कोई 20 रुपए का मिलेगा, कोई 21 का मिलेगा, कोई 22 का मिलेगा, कभी 23 का मिलेगा, जो आसपास मिलता दोनों ले लीजिए। स्ट्रेटेजी क्या है? स्ट्रेटेजी ये है, पहला वाला जो कैंडल है, पहले कैंडल को जो कैंडल ब्रेकडाउन देगा, देखिए दूसरा वाला भी नहीं दिया, यहाँ पे आपका कॉल पुट दोनों चल रहा है, तीसरा वाला भी नहीं, लेकिन चौथे वाले ने क्या किया, ब्रेकडाउन दे दिया। मैं यहाँ पे आपको लाइन बना के दिखा देता हूं ताकि आपको चीजें बहुत आसानी से समझ में आ जाए, इसलिए मैं आपकी थोड़ी सी मदद करना चाहता हूं। देखिए ये वाला, ये हमने यहाँ पे लाइन बना दिया है। अब ध्यान दीजिए, ये पहला कैंडल है और ये चौथा कैंडल इस कैंडल के पहले कैंडल के नीचे क्लोज हुआ। यहां पर आपको आपने जो कॉल लेके रखा है ना, उसको काट देना है। अब आप देखेंगे तो यहां पे कितना पॉइंट्स नीचे आके आप कॉल को काट रहे हैं, ये मैं आ गया हूं। अगर आप देखेंगे तो देखिए ध्यान से, पैंतालीस हजार छह सौ चौरानवे पे आपने कॉल लिया है और आप एग्जिट कर रहे हैं पैंतालीस हजार छह सौ चौसठ पे, आप यहाँ पे इसको एग्जिट कर रहे हैं। सिर्फ तीस पॉइंट होगा कि मार्केट आपको माइनस दिखाएगा, क्योंकि मार्केट नीचे आ रहा है तो कॉल का माइनस आ जाएगा, लेकिन आपको फिर पुट को होल्ड करके रखना है। अब बात आती है कि पुट को कितनी देर होल्ड करना है। आपको पुट को सिर्फ और सिर्फ बीस प्रतिशत से पचास प्रतिशत तक का होल्ड करना है, बस इतना ही करना है आपको। आपका कैपिटल आप जो भी इस्तेमाल कर रहे हैं, कभी कभार ये स्पाइक के साथ, जैसे कि ये स्पाइक कहां से आएगा मैं आपको वो दिखा देता हूं। ये पहला कैंडल आया, दूसरा कैंडल, तीसरा और चौथा कैंडल बड़ा तेज नीचे आ रहा है, तो ऐसे समय पर आपका स्पाइक बहुत तेज आएगा तो कभी कभार वो पचास से अस्सी प्रतिशत भी चला जाएगा। एंड ऑफ द डे आप प्रॉफिट में ही रहने वाले हैं, इसमें कोई शक शुबा नहीं है, इसमें फायदा ही होने वाला है। सबसे मजेदार बात क्या है, पांच दिन की एक्सपायरी है, आप हर रोज हर एक्सपायरी के लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। हाँ, हिदायत जरूर दूंगा, एक नसीहत जरूर दूंगा, हफ्ता, दो हफ्ता, तीन हफ्ता सिर्फ प्रैक्टिस करिएगा। देखिए ऐसे ऐसे स्ट्रेटेजी यहाँ पे मौजूद है जो मैंने निकाले, ये कहीं से तो मैंने देखा नहीं है ना सुना है, ये सब मैंने एक एक करके चीजों को प्रैक्टिस करके प्रॉफिट गेन करने के बाद ही आपके सामने मैं लाता हूं, ताकि आपको भी धीरे धीरे इन सब चीजों को देख के आपको, देखिए ट्रेडिंग बहुत आसान है, बस लोगों ने इसको कॉम्प्लिकेटेड बना के रखा है टेक्निकल एनालिसिस के नाम पे। टेक्निकल एनालिसिस मैं भी करता हूं, मैं ये बताता हूं कि मार्केट ऊपर कब जाता है, नीचे कब, आपको कॉल कब लेना है, पुट कब लेना है, लेकिन साथ ही में मार्केट में पैसे अगर कमाना है तो मेरे अनुसार सबसे ज्यादा इजीएस्ट वे से ही पैसा ज्यादा बनता है। जितना ज्यादा मार्केट को आप कॉम्प्लिकेटेड नजरों से देखेंगे, मार्केट आपसे उतना ही ज्यादा पैसा लेता रहेगा, आपका लॉस होता रहेगा। मार्केट में आप जितना ही खुले मन से आएंगे और सिंपल स्ट्रेटेजी इस्तेमाल करेंगे, मार्केट आपको उतना ज्यादा पैसा देगा। पर शर्त एक बात है, एक बार में ज्यादा पैसे बटोरने की सोचना भी नहीं, कम से कम बटोरिए, रोज बटोरिए, देखिए आपका पैसा कितना जल्दी और कितना गुना समय के साथ बढ़ते जाता है। ये एक दिन का मैंने आपको बताया। देखिए अब एक दिन के साथ मैं आपको चीजें और भी दिखा देता हूं कि ये तो एक दिन का था। अभी इससे पहले दिन का भी मैं आपको लेके चलता हूँ, उस दिन का भी देख लेते हैं, छह तारीख का, पांच तारीख का, ये देखिए पांच तारीख को भी देखिए। अब ये मैं इस, इस लाइन को सबसे पहले डिलीट कर देता हूँ और पहले लाइन को, आ, पहले कैंडल को वहां से एक, एक यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन एक ड्रॉ कर देता हूँ, तो आपको समझ में आ जाएगी। ये आपको भी करना है, ठीक है। ये देखिए, अब पहले कैंडल को मैंने ड्रॉ कर दिया है, दूसरा कैंडल इसके नीचे खत्म हो गया। मतलब पहले जहां पे एंड हो रहा, बिल्कुल आपको ये देखने की जरूरत नहीं कि पहले कैंडल का हाई और लो मार्क नहीं करना है, पहले कैंडल का पहले एक मिनट के मार्क कैंडल जहां पे क्लोज हो रहा है वहां पे मार्क करना है। और जैसे ही इसने सेकंड कैंडल पे उस क्लोज के नीचे अपना क्लोज दिया, यहाँ पे आपको कॉल को रिजेक्ट छोड़ देना है। और अगर आपका पोजीशन लेते लेते अगर मार्केट पहले कैंडल से नीचे चला गया तो, तो फिर आपको कॉल भी नहीं लेना है, सीधा पुट ले लीजिए। हाँ, यहाँ पे आपको दो डिवाइस की जरूरत पड़ेगी, एक हाथ में आपको एक दूसरा रहेगा, दूसरे हाथ में आप लेते रहेंगे। अगर आप देख रहे हैं कि मार्केट शुरुआत में नीचे आ रहा है तो पहले पुट ले लीजिए। लेते ले अगर देखेंगे कि मार्केट दो मिनट हो गया है, दूसरा कैंडल क्लोज हो चुका है पहले कैंडल के नीचे, तो कॉल लेना ही नहीं। यहाँ पे तो आपको नुकसान भी खत्म हो जाएगा और आपका जो ब्रोकरेज है वो भी आपका पूरा बच जाएगा। तो यहाँ पे आपकी पांच उंगलियां घी में हो जाएगी। यहाँ पे पांच नहीं, हाथ के तो दस उंगली होते, दस और दस आपके घी में हो जाएगा। कब ऐसे समय पे आप थोड़ा सा ज्यादा भी होल्ड कर सकते हैं, लेकिन मैं मेरे उम्मीद से वो समय के साथ आपको समझ में आएगा कि आपको ज्यादा कब लेना होता है। कुछ कुछ बातें मैं आपको बताता हूँ कि जब कहा कब हम ज्यादा ले सकते हैं। जब हम ऑप्शन चेन को देखते हैं, जहां पे हमको पता चलता है कि मार्केट कहां तक नीचे जा सकता है, कहां पे पुट राइटर सबसे ज्यादा है, मार्केट कहां से रिवर्स करेगा, ऐसे समय पे। लेकिन आप अगर नए हैं तो इतने डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, बस बीस से पचास प्रतिशत के बीच में मार्केट को एग्जिट कर लीजिए और दोबारा मुड़ के मत देखिए। क्यों? क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि ये जो नीचे फॉल हो रहा ना, ये और पांच सौ पॉइंट नीचे फॉल हो सकता है। आप सोचेंगे अरे बाप रे, अगर मैंने इसको होल्ड किया होता मैं तो आज लखपति बन गया होता। बस यही चीज आपका दिमाग खराब करेगी और अगले दिन आप ज्यादा होल्ड करने के चक्कर में आप पड़े रहेंगे और मार्केट थोड़ा नीचे गिर के बाउंस बैक कर जाएगा, रिवर्स करेगा, जितने भी कमाई हो रही थी वो चला जाएगा माइनस में। तो बेहतर होगा कि ज्यादा लोभ ना करे, जितना हाथ में आ रहा शुरुआत में उतने से ही काम चलाए। समय के साथ साथ अनुभव बढ़ेगा, समय के साथ साथ नॉलेज बढ़ता है, समय के साथ साथ पैसे बढ़ता है। लेकिन बहुत सारे लोगों का ऐसा नहीं होता है। कई सारे लोग हैं जो समय बिताते जा रहे हैं मार्केट में, लेकिन आज भी प्रॉफिटेबल नहीं है। अब आपके ऊपर है कि आपको प्रॉफिटेबल होना है या नहीं है। प्रॉफिटेबल होने के लिए सबसे ज्यादा जरूरत पड़ती है खुद की स्ट्रेटेजी की, जिसके ऊपर आपको चलना है हफ्ता महीना लगातार। चलिए एक दिन का मैं और दिखा देता हूं। अब हम आ जाएंगे दो तारीख पे। देखिए अब दो तारीख का क्लोज भी मैं यहाँ पे पहले ड्रॉ कर लेता हूं, तो चीजों को मुझे ये देखिए, ये पहला कैंडल, ये पहला कैंडल क्लोज हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। पहला कैंडल ये उल्टा वाला है, पहला कैंडल। अब यहाँ पे मैं कॉल पुट दोनों ले लूंगा। लेते लेते अगर दूसरा मिनट भी क्लोज हो जाता है, दूसरा मिनट देखिए पहले कैंडल के ऊपर क्लोज हुआ है, मतलब यहाँ पे मुझे कॉल को रखना और पुट को काट देना है। और फिर ये देखिए मार्केट कहां से कहां पे पहुंच गया। अब अगर आप गिनेंगे, आप अगर यहां से भी अगर गिनते हैं तो देखिए आपको यहां से कितना कॉल का अगर आप ले लेते हैं तो यहाँ पे आप यहां से लेके यहां तक, मैं इसको गिन लेता हूं। ये देखिए, ये लगभग यहाँ पे छह सौ बानवे कहां से शुरू हो रहा है, पांच सौ छिहत्तर से छह सौ बानवे लगातार थोड़ी ही देर में, मतलब मार्केट आप देखेंगे तो अगले पंद्रह, पंद्रह मिनट भी नहीं, दस से बारह मिनट के अंदर मार्केट डेढ़ सौ पॉइंट मार्केट लगभग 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 एक सौ तीस पॉइंट मार्केट ऊपर चला गया। एक सौ तीस पॉइंट दस मिनट के अंदर का मतलब है आपका प्रॉफिट यहाँ पे दो गुना बहुत आसानी से हो जाएगा अगर आपने सिर्फ कॉल होल्ड करके रखा है तो। वापस मैं उसी बात को रिपीट करता हूं, बीस से पचास प्रतिशत का आप रखिए, अगर इतना मिल जाए ना तो सोच के देखिएगा तीन दिन के अंदर आपका पैसा डबल हो जाता है। सोच के देखिए जरा, एक दिन अगर नुकसान हो भी जाता है लेकिन बाकी दिन ऐसा नहीं होगा। नॉर्मली नुकसान इस स्ट्रेटेजी में नहीं होता। प्रॉब्लम की बात यह है कि लोगों को किसी भी स्ट्रेटेजी पे ज्यादा देर ठहरने की आदत नहीं है, इस वजह से वे लोग ज्यादा पैसा नहीं बना सकते। हर रोज उनको चार स्ट्रेटेजी चाहिए, अगले दिन तो अलग ही चार चाहिए, इसलिए वो लोग पैसे नहीं बना सकते। इस स्ट्रेटेजी को पकड़े रहिएगा, तीन महीना, दो महीना, एक महीना, चार हफ्ता, तीन हफ्ता, दो हफ्ता, जितना मर्जी प्रैक्टिस कर लीजिए, फिर देखिए आपका पैसा कैसा बनना शुरू होता है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद।